Hello everyone, tarot with M Singh में मैं एम सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमेशा की तरह मैं आ गई हूँ आपके पार्टनर्स की कलेक्टिव लेवल पे करंट एनर्जीज़ और उनका Next Action आपकी तरफ क्या होगा ये आज हम देखने की कोशिश करेंगे। तो शुरू करते हैं गाइज, लेके प्रभु का नाम। हर हर महादेव, जय हो शिव शक्ति, जय हो राधे कृष्णा, जय हो मेरे भाई। सबसे पहले आज हम देखेंगे जो एनर्जी है वो मेजर अरकाना से देखेंगे, बट आज हम मेजर अरकाना को क्लैरिफाई नहीं करेंगे, हम एनर्जी ओरेकल से इसके बाद की एनर्जी देखेंगे, ठीक है। तो मेजर अरकाना से क्या निकल कर आता है वो मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगी और उसके बाद हम देखेंगे एनर्जी ओरेकल से, क्योंकि आज मुझे एनर्जी ओरेकल को यूज़ करना है। तो शुरू करते हैं, देखते हैं क्या वाइब्रेशंस निकल कर आती हैं। जय माता रा। अपने पर्सन के बारे में इमेजिन कीजिए, उनके बारे में सोचिए जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं, जिसके बारे में सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हैं। Doesn't matter he is your husband, boyfriend, whoever, जो भी हैं, आप उनके बारे में सोचिए। काफ़ी लोग कमेंट में पूछते हैं कि मैम ये रीडिंग मैरिड लोगों के लिए भी है, ये रीडिंग, अ, एक्स्ट्रा मैरिटल के लिए भी है। जिसके बारे में सोचकर आप रीडिंग्स देखते हैं ना, लव रीडिंग्स, ये उनकी एनर्जी ही पिक करेगी। तो आपको उस पर्सन के, उस व्यक्ति के बारे में सोचना है इस रीडिंग को देखने के पहले। तो शुरू करते हैं, मेजर अरकाना से देखते हैं क्या एनर्जीज निकल कर आती हैं। पांच कार्ड एंजल्स, हर हर महादेव, फाइव कार्ड्स। पहला कार्ड है हमारे पास डेथ, यम की एनर्जी है। Then we have tower, death और टावर दोनों आ गए गाइस। शनिदेव भी आ गए, तो यमराज भी आ गए, शनिदेव भी आ गए। यहाँ पर लिब्रा, एक्वेरियस, स्कॉर्पियो, कैप्रिकॉन, ये एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है। Libra, Scorpio, Capricorn, Aquarius. Two more cards. We have the emperor with hierophant. Bottom of the deck है चैरियट। यहाँ पर देखिए बहुत जो कहते हैं ना हम हार्डकोर मैस्कुलिन एनर्जी, तो ये मैस्कुलिन एनर्जी है, मैस्कुलिन डोमिनेंट एनर्जी है। और ये जो मैस्कुलिन एनर्जी है ये डिस्ट्रक्टिव एनर्जी है। डिस्ट्रक्शन नज़र आ रहा है यहाँ, एनर्जी में ही डिस्ट्रक्शन नज़र आ रहा है। ये डिस्ट्रक्शन किस तरफ जाएगा?
ये हम देखेंगे आज की रीडिंग में। जहाँ तक हम बात करें, वी हैव डेथ, डेथ के साथ वी हैव टावर, मतलब कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो आपके पर्सन ने डिसाइड की हैं खुद से, और कुछ चीज़ें हैं जो उनके बस की नहीं है, डिवाइनली गाइडेड हैं, डिवाइन इंटरवेंशन है। सो यहाँ पर we have Taurus, Aries, Cancer, ये सभी साइन हैं। इसके अलावा पहले ही साइन बता दिया मैंने, स्कॉर्पियो, कैप्रिकॉन, लिब्रा, और कुछ कुछ यहाँ पर एक्वेरियस की एनर्जी है क्योंकि आ, पहले यहाँ पर माँ तारा की वाइब्रेशन आई थी। सो डियर, यहाँ पर जो एनर्जी अगर मैं पिक करूँ तो आपके पर्सन निकल रहे हैं और यहाँ पर we have again the star, तो डेफिनेटली यहाँ पर एनर्जी है, इस कार्ड को आना था। तो यहाँ पर होप रखिए क्योंकि आपके पर्सन निकल रहे हैं, निकलने का डिसीजन ले लिया है और काफ़ी हद तक काफ़ी लोगों के पर्सन उन तक रीच आउट कर रहे हैं। कल काफ़ी लोगों को मैसेजेस आए हैं और आज भी काफ़ी लोगों को मैसेजेस आ सकते हैं, लेकिन आपके पर्सन की एनर्जी हैवी है तो बहुत ज़्यादा आप उनसे एक्सपेक्टेशंस मत रखिएगा कि ये आ जाएं तो आप इनके साथ मतलब बहुत ज़्यादा आपके साथ रोमांटिक हों या बहुत आगे की सोचें, दूर दूर की सोचें, इस एनर्जी में ये है नहीं, ठीक है। तो आपको इनसे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी है, इनको just go with the flow की एनर्जी में रहने दीजिए, इनको ही डिसाइड करने दीजिए कि ये क्या चाहते हैं, ये आपको खोना चाहते हैं या आपको पाना चाहते हैं, ये इनके हाथ में है, ठीक है। सो नेवर फोर्स एनीवन और नेवर चेज एनीवन, ठीक है, जस्ट let it go. यहाँ पर शादी को लेकर ही सारे बवाल हैं, शादी करना है आपसे, नहीं करना है, इस चीज़ को लेकर ही सारे बवाल हैं। और यहाँ पर न्याय की एनर्जी है, जस्टिस की एनर्जी है। तो मैं सिर्फ एक कार्ड आज क्लैरिफाई करूँगी, that is justice, कि क्या आपको जस्टिस मिलेगा, क्या आपके लिए ये वाइब्रेशन आई है। प्लीज़ गाइड करें, क्या जस्टिस मिलने वाला है मेरे व्यूवर्स को। देखिए जस्टिस के बाद we have got hierophant, justice को हायरोफेंट ने ही क्लैरिफाई कर दिया। एट ऑफ पेंटिकल्स, यस, आठ नंबर के साथ विजडम की एनर्जी है, नॉलेज की एनर्जी है, प्लस टॉरस की एनर्जी है। टॉरस क्या है? शुक्र है, वाइब्रेशन है। वीनस क्या रिप्रेजेंट करते हैं, शुक्र क्या रिप्रेजेंट करते हैं, लव, रोमांस। तो यहाँ पर आपकी तरफ पॉजिटिव एक्शन होने वाला है, आपके लिए एक्शन लेने वाले हैं आपके पर्सन, ये एनर्जी है। तो न्याय आपके साथ ही होगा, इस चीज़ का एकदम टेंशन फ्री रहिए। लेकिन इनकी एनर्जी में काफ़ी ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेटिव चेंजेस हैं, तो इस वजह से आपको, अगर आप कांटेक्ट में हैं तो किसी बात पर आर्ग्यूमेंट नहीं करनी है, किसी बात पर बहस नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। दूसरी सिचुएशन, इनकी फैमिली सिचुएशन आज के दिन में काफ़ी हैवी हो सकती है। हो सकता है कि इनके ऊपर जैसे कहते हैं ना, कई बार जब कोई गुस्सा करता है तो हम कहते हैं कि भूत सवार हो गया है, क्यों इतना गुस्सा कर रहे हो। तो पॉसिबिलिटी है कि आज के दिन इनके ऊपर कुछ ना कुछ ऐसी वाइब्रेशन है जो इनको फोर्स कर रही है टुवर्ड्स योरसेल्फ, आपकी तरफ फोर्स कर रही है, लेकिन जहाँ से निकाल रही है वहाँ पर चीज़ें ख़त्म हो रही हैं। तो इस तरह की एनर्जी है आज के दिन में आपके पर्सन की। थोड़ी हैवी एनर्जी है, डिस्ट्रक्टिव एनर्जी है। आज के दिन कुछ लोगों के पर्सन की तबीयत भी ख़राब हो सकती है, इवन उनको कोई बैड न्यूज़ रिसीव हो सकती है। तो ये भी एनर्जी यहाँ पर नज़र आ रही है। देखते हैं एनर्जी ओरेकल से आपके लिए क्या फीलिंग्स हैं। अभी इस वक्त आपको क्या, आपको सोच कर क्या फील कर रहे हैं। ओके, हमारे पास कार्ड आ रहा है तो हम लेंगे, वरना ये बाद में वापस आएगा। So we have door to romance, cornucopia, deceit, door to value, contract. और कौन आना चाहता है? बॉटम ऑफ द डेक है woman holding a coin. We have the thinking man and throat chakra. तो गाइज यहाँ पर जो एनर्जी है उसके अकॉर्डिंग कुछ एंजल नंबर्स हैं यहाँ पर। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा इलेवन इलेवन नज़र आए, बहुत ज़्यादा थ्री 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 नज़र आए, या आपको फोर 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 नज़र आए, ठीक है, या eleven fifty five, eleven thirty three, eleven forty four बहुत ज़्यादा नज़र आए, तो आप समझ लेना कि बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि आपको एक फ्रूटफुल रिज़ल्ट मिलने वाला है आपकी लव लाइफ में। और उस वक्त, उस समय आप जो सोच रहे हैं वो चीज़ें आपकी लाइफ में आने वाले समय में पूरी हो सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर उस समय आप ये सोच रहे हैं कि मेरा पर्सन मेरी तरफ आ रहा है या मेरा पर्सन और मैं एक साथ बहुत खुश हैं, हैप्पी हैं, तो वो चीज़ें आने वाले समय में मैनिफेस्ट होंगी। लेकिन अगर आप उस उस समय जब ये नंबर आपको दिख रहा है, जाने अनजाने अगर आप किसी नेगेटिव वाइब्रेशन में हैं और आप कुछ नेगेटिव सोच रहे हैं कि मेरा पर्सन मुझे छोड़ देगा, या मेरा पर्सन मेरी लाइफ से दूर चला गया, या वो मूव ऑन कर लिया, या वो मुझे चीट कर रहा है, वो थर्ड पार्टी में खुश है, तो आने वाले समय में आपको वही चीज़ें देखने को मिलेंगी। कई लोग बोलते हैं कि हमने इतना लॉ ऑफ अट्रैक्शन किया, इतना इनर वर्क किया, लेकिन हमारा रिज़ल्ट जो है वो नेगेटिव आया। क्यों आया? अब आप पंद्रह मिनट इनर वर्क करेंगे या आधा घंटा इनर वर्क करेंगे और बाकी के पूरे तेईस घंटे अगर आप नेगेटिव सोच रहे हैं, अगर आपके सबकॉन्शियस माइंड में चीज़ें बहुत ज़्यादा नेगेटिव हैं और आप ज़ुबान से पॉजिटिव अफर्मेशंस यूज़ कर रहे हैं क्योंकि आपने कहीं देख लिया है या सीख लिया है, तो वो चीज़ें वर्क नहीं करती। यूनिवर्स इतनी बेवकूफ़ नहीं है। यूनिवर्स वो नहीं सुनती जो आप ज़ुबान से बोलते हैं या लिखते हैं। यूनिवर्स वो सुनती है जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में है, जो आपके अंदर, आपके माइंड में जो चीज़ें घर कर गई हैं वो सुनती है।
ठीक है, तो हमेशा अपने सबकॉन्शियस माइंड को क्लियर रखिए। और ये क्लियर का कैसे होगा? हीलिंग से, मेडिटेशन से, ठीक है। जब आप विदाउट एनी एक्सपेक्टेशन पूरे सच्चे दिल से भगवान की शरण में जाएंगे, उनके लिए उनके साथ अलाइनमेंट बनाएंगे, उन, उनको समझने की कोशिश करेंगे, उनसे अपनी बातों को कहेंगे, तो आपका माइंड क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको करना चाहिए। तो ध्यान दीजिए कि आप एनी टाइम जब आपको ये नंबर दिखता है तो उस वक्त आप क्या सोच रहे थे, उन चीज़ों पर ज़रूर फोकस किया कीजिए। तो यहाँ पर जो वाइब्रेशन है आपके पर्सन को कि ये आपको छुप छुप कर देख रहे हैं या देख रही हैं, स्पाई कर रहे हैं, आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, इनकी एनर्जी में ये चीज़ें हैं। आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये बहुत बिजी हैं, ये बहुत, अ, अ, जैसे होता है ना कि ये आपको जताना नहीं चाहते कि ये आपको देखते हैं या ये आपको स्पाई करते हैं या ये आपके बारे में सोचते हैं। हो सकता है इनको भी आपके ड्रीम्स आते हों, इनका भी मन करता है आपसे बात करने का, बट ये आपको ये सारी चीज़ें जताते नहीं हैं, ठीक है। ये आपको हमेशा छुप कर देखते हैं, इन्हें ऐसा लगता है कि आप चेज़ करो, ये कभी आपको चेज़ नहीं करना चाहते। इनको हमेशा लगता है कि आप इनके लिए वैसे ही रहो जैसे आप हमेशा से रहते आए हो, आपने हमेशा चेज़ किया है, आपने इनको चने के झाड़ पर चढ़ाया है, तो अब इनकी आदत हो गई है ख़राब। तो अब इनको ऐसा लगता है कि ये आपके बारे में सोचें और आप कूद कर इनके पास आ जाएं, मैसेज कर दें, कॉल कर दें और ये एटीट्यूड में रहें, इनका एटीट्यूड बर-, बरकरार रहे। तो अब क्योंकि आप चेंज हो गए हैं, आप इनके लिए इतनी ज़्यादा एनर्जी आप सेंड नहीं करते, आप खुद पर फोकस्ड हैं, अपनी लाइफ पर फोकस्ड हैं, अपनी लाइफ, अपने सोल मिशन, अपने गोल्स को अचीव करने में आप बिज़ी हैं। तो क्योंकि इनको ऐसा लगता है कि आप इनको पहले की तरह प्रायोरिटी नहीं दे रहे, पहले की तरह प्रेफरेंस नहीं दे रहे, तो कई बार इनको ऐसा लगता है कि आखिर क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, कहीं कोई और तो नहीं आ गया, कहीं आप आगे तो नहीं बढ़ गए। इनको ऐसा भी लगता है कि आपके बिना ये नहीं रह सकते हैं, आपके साथ कुछ ना कुछ पास्ट लाइफ कॉन्ट्रैक्ट है, बॉन्ड है जो ख़त्म नहीं हो सकता। ये हमेशा ये भी इमेजिन करते हैं कि आपके साथ आगे बढ़ेंगे, एक फ्रूटफुल रिजल्ट होगा क्योंकि प्यार करते हैं आपसे, लेकिन एक्शन नहीं ले रहे। और क्योंकि एक्शन नहीं ले रहे, ब्लॉकेजेस हैं, तो आप भी एक हद तक ही इनका वेट कर सकते हैं। कोई भी किसी भी रिश्ते में एक हद तक ही वेट कर सकता है। तो यहाँ पर क्योंकि अब आपकी लिमिट क्रॉस हो रही है, अब आपको ऐसा लग रहा है बस बहुत हो गया, अब मैं और वेट नहीं करूँगी या नहीं करूँगा, तो ऐसी सिचुएशन में इनको ये एनर्जी पिक हो रही है और ये अंदर ही अंदर घबरा रहे हैं कि नहीं, अगर अब मैंने ब्लॉकेज क्रिएट रखा, अगर अब मैंने बात नहीं की, शायद देर हो जाएगी, शायद चीज़ें इनके हाथ से निकल जाएंगी। तो इस तरह की इनकी एनर्जी है। होप आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि बहुत सारे व्यूअर्स ऐसे हैं जिनके पर्सन जानबूझकर आपसे दूर हैं ताकि आप इन्हें चेज़ करें, और जानबूझ के ये आपको मैसेज नहीं कर रहे हैं, लेकिन आने वाले समय में इनकी जो एक बाउंड्री इन्होंने बना रखी है वो ख़त्म होगी और आपको मैसेजेस या कॉल्स भी रिसीव होंगे, ऐसी उम्मीद आप कर सकते हैं।
देखते हैं इमीडिएट एक्शन मेरे व्यूवर्स की तरफ क्या होने वाला है, क्या मैसेजेस कॉल्स आने वाले हैं मेरे व्यूवर्स को। बॉटम ऑफ द डेक है six of cups, memories of love. So we have यहाँ पर फाइव नंबर की एनर्जी है, वी हैव डबल फाइव, तो पाँच नंबर इंपॉर्टेंट है। ये रीडिंग तेईस घंटे के अंदर की है, ट्वेंटी थ्री आवर्स, ठीक है। इस रीडिंग को देखने के बाद within fifty hours, twenty three to fifty hours के अंदर की एनर्जी हो सकती है। कुछ लोगों के लिए फोर्टीन आवर्स के अंदर भी रेजोनेट कर सकती है, फाइव आवर्स के अंदर भी रेजोनेट कर सकती है। Lucky ones five hours five minutes इस रीडिंग के दौरान काफ़ी लोगों को रिसीव हो सकते हैं मैसेजेस। तो आने वाला जो पचास घंटा है, कुछ ऑब्स्टिकल्स नज़र आ रहे हैं, जैसा कि हमने मेजर अरकाना में ऑलरेडी देखा कि आपके पर्सन किसी टावर मोमेंट, किसी ट्रांसफॉर्मेशन, किसी चेंज से गुजरने वाले हैं। तो यहाँ पर वो चीज़ें नज़र आ रही हैं। वी हैव नाइन वन नाइन, ठीक है, नाइन वन नाइन यहाँ पर है, एक्शन की एनर्जी है, इनसिक्योरिटी से बाहर निकलकर। साथ ही साथ वी हैव डबल फाइव जो कि मेजर चेंज को दर्शा रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन को दर्शा रहा है। कुछ पावरफुल एक्शंस होंगे जिससे कि ये कुछ नेगेटिव सिचुएशन से बाहर निकल जाएंगे, न्यू बिगिनिंग की तरफ। तो ये चीज़ें निक-, निकल कर आई हैं। And we have got memories of love with wheel of fortune. तो कलेक्टिव एंड ओवरऑल एनर्जी के अकॉर्डिंग आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं और इन्हें ऐसा लगता है कि आप इनके डेस्टाइंड पार्टनर हो। अगर अब इन्होंने आपके लिए एक्शन नहीं लिया, अगर अभी भी ये हिडन रखे चीज़ों को, अपने अंदर ही फीलिंग्स को छुपा कर रखे, तो आगे चल के आप मूव ऑन कर लोगे, आप कहीं और आगे बढ़ जाओगे, किसी और से शादी कर लोगे। इस तरह की इनकी एनर्जी में एक फियर है, एक इनसिक्योरिटी है। तो ये अच्छा है आपके लिए, एटलीस्ट आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि आखिर ये चा-, चाहते क्या हैं। यहाँ पर कॉन्फिडेंस लेवल जो लूज था आपके पर्सन का, ये कोई एक्शन नहीं ले रहे थे, कोई स्टैंड नहीं ले रहे थे, तो अब आप होप रखिए आने वाले समय में आपके पर्सन एक्शन भी लेंगे, स्टैंड भी लेंगे। Again we have got the star, ठीक है। सो फाइव नंबर इंपॉर्टेंट है आज की रीडिंग में। देखते हैं एंजल्स अभी इस वक्त आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। एंजल्स की तरफ से मेरे व्यूवर्स के लिए क्या मैसेज है। पहला मैसेज है क्रिएट अ फ्यूचर पैराडाइज, ठीक है, live in this world as a dreamer. तो आप क्या क्रिएट करना चाहते हैं वो इमेजिन कीजिए। काफ़ी लोगों को लगता है इमेजिन करने से क्या होगा, सपने देखने से क्या होगा। नहीं, सपने देखने से होता है, ठीक है। आप इमेजिन कीजिए, जो चीज़ आप इमेजिन करेंगे वो चीज़ क्रिएट होगी, क्योंकि यूनिवर्स तक वो एनर्जी सेंड होती है, ठीक है। सब कुछ सुनते हैं यूनिवर्स, एक एक चीज़। न्यू स्ट्रैटेजी इज रिक्वायर्ड, काफ़ी लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने लव या हैप्पीनेस को चूज़ ना करके आप स्टक हो, कहीं ना कहीं आप अटके हुए हो। तो आपको देखना है कि आपको लाइफ में कहाँ पर चेंज रिक्वायर्ड है, किस तरीके का चेंज रिक्वायर्ड है। चेंज का मतलब ये नहीं कि आप अपने पर्सन को छोड़ दो, मूव ऑन कर लो। चेंज का मतलब है कि आप ऐसे कौन से एफर्ट डाल सकते हो जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाए। Difficult path is being revealed. कुछ चीज़ों का आपके सामने खुलासा हो सकता है। हो सकता है कि बहुत टाइम से आपके पर्सन किसी डिफ़िकल्ट फेज से गुजर रहे हों या अभी इस वक्त किसी डिफ़िकल्ट टावर मोमेंट या डिवाइन इंटरवेंशन को फेस कर रहे हों। आने वाले समय में ये चीज़ें आपको रिवील हो सकती हैं या फिर आपके लाइफ में अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो आप अपने पर्सन को रिवील कर सकते हैं। लास्ट मैसेज है tear down the walls around your heart. आपने अपने दिल के आसपास कुछ बाउंड्री सेट कर रखी है, एक वॉल बना रखा है, तो उससे थोड़ा बाहर निकलिए, इनसिक्योरिटी से बाहर निकलिए, कि ठीक है। कभी भी अपने आप को बहुत ज़्यादा बाउंडेशंस में नहीं रखना चाहिए। Be like free soul, free spirit. वो लोग बिंदास होते हैं, कॉन्फिडेंट होते हैं, उनकी लाइफ में ऑब्स्टिकल्स अपने आप दूर होते जाते हैं। और जो लोग दिन भर ये सोचते हैं अरे यहाँ पे प्रॉब्लम है, वहाँ पे प्रॉब्लम है, उनकी लाइफ में पचास परेशानियाँ और आके खड़ी हो जाती हैं। तो कभी भी आप डरिए नहीं किसी भी सिचुएशन से, बात करने से, क्लियर करने से सिचुएशन जो आपके दिल में है उसको बोल दीजिए, खाली कीजिए। सो ये थी गाइज आज की रीडिंग। होप आपको कुछ ना कुछ एनर्जी का फ्लो पता चला होगा कि किस तरीके की एनर्जी है, ताकि आप अवेयर रहें। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल होती है तो लाइक ज़रूर किया कीजिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया कीजिए। सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much guys, take care, bye bye.